Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
जय हिंद जय भारत दोस्तों, आपका अपना channel electronics and mechanic study channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम पेपर के बारे में चर्चा करेंगे जो कि आज यूपी मेट्रो का एग्जाम का पेपर था 17/4/2021 का। तो दोस्तों कुछ छात्रों ने हमें व्हाट्सएप पे क्वेश्चंस को शेयर किया है, किस तरह के क्वेश्चन आए हैं, इसमें वीडियो को पूरा देखेंगे, उनका आंसर की भी देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो तक एंड तक बने रहें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस करें। तो दोस्तों देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन आए थे। तो दोस्तों हमारा जो पहला क्वेश्चन आया था एग्जाम में वो आया था पावर फैक्टर का विलोम अनुपाती क्या होता है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो हमारा क्या होता है, क्यू फैक्टर होता है। अगला जो प्रश्न था कि समय अवधि किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो है फ्रिक्वेंसी। वो किस तरह, क्योंकि जो टी प्रोपोर्शनल टू होता है वन अपॉन एफ के, तो ये किसके आवृत्ति के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगला जो प्रश्न दोस्तों आया था कि वाट मीटर किस में आता है, तो किसके अंतर्गत आता है आपको बताना। तो, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है सूचक मापी यानी इंडिकेटिंग के अंतर्गत आता है। तो इसके अंतर्गत दोस्तों अमीटर और वोल्ट मीटर और मेगर भी आता है। अगला हमारा प्रश्न जो आया था कि ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत क्या है, तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो हमारा है कोयला, इसका राइट आंसर था। अगला प्रश्न दोस्तों आया था सबसे अधिक दक्षता वाला एम्पलीफायर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो हमारा क्लास सी, इसका राइट आंसर जो सबसे अधिक दक्षता वाला जो एम्पलीफायर है। दोस्तों हमने जो 1500 प्लस की जो सीरीज कराई थी उसमें से बहुत अधिक क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिले हैं। अगला जो हमारा प्रश्न आया था कि ऊर्जा मीटर किस प्रकार का यंत्र है, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो है हमारा समाकलन यानी इंटीग्रेटिंग यंत्र है। इसके अंतर्गत दोस्तों के डब्ल्यू एच भी आता है। अगला जो प्रश्न दोस्तों आया था कि नॉर गेट का प्रतीक बताना था, तो आपके सामने वहाँ चित्र दिया होगा, उसमें से आपको बताना नॉर गेट कौन सा है। तो दोस्तों इसका जो नॉर गेट का जो चित्र होता है वो प्रतीक होता है वो हमारा होता है ए और बी दो इनपुट होते हैं और जो आउटपुट बाय होता है, तो इसमें जो होता है ए प्लस बी के बार होता है। अधिकतम दोस्तों कब होगा, जब दोनों के दोनों इनपुट क्या हो, ज़ीरो हो, तो आउटपुट जो हमको मिलेगा मैक्सिमम मिलेगा। इसी प्रकार अगर न्यूनतम प्राप्त करना है तो क्या होगा, वन, यहाँ पर वन और वन होने पर हमें जो न्यूनतम आउटपुट प्राप्त होगा ज़ीरो।
अगला जो प्रश्न दोस्तों आया था एग्जाम में कि ट्रांसफार्मर में वोल्टेज कहाँ उत्पन्न होता है? तो दोस्तों ये कहाँ उत्पन्न होता है? ये होता है स्टैटिक ईएमएफ में उत्पन्न होता है। अगला जो प्रश्न दोस्तों आया हुआ है, प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा होगा फ्लेमिंग का दाएं हाथ के नियम से क्या किया जाता है, प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्या आया था। तो अगला प्रश्न दोस्तों आया था कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? तो दोस्तों किसके द्वारा बदला जाता है? ये बदला जाता है दोस्तों जनरेटर के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। दोस्तों बहुत ही इजी पेपर आया था। अगला जो प्रश्न दोस्तों है कि जो पी पदार्थ में अशुद्धियाँ क्या मिलाते हैं? तो दोस्तों पी प्रकार की जो अशुद्धियाँ मिलाते हैं उसमें इंडियन, गैलियम और बोरॉन। तो आपके सामने इस प्रकार के चार ऑप्शन होंगे, तो उसमें से आपको बताना हो क्या मिलाया जाता है। तो दोस्तों जो भी होगा तीन ऑप्शन में से हमारा एक राइट होगा। अगला हमारा जो प्रश्न आया था कि सिलिकॉन का ताप बढ़ाते हैं तो चालकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों क्या होगा, जैसे हम सिलिकॉन का ताप बढ़ाते हैं तो चालकता क्या होगी, बढ़ेगी और उसका प्रतिरोध क्या होगा, घटता है। अगला दोस्तों प्रश्न आया था कि जो बाइनरी को डेसिमल में चेंज करना था, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों था बारह, इसका राइट आंसर आएगा। अगला दोस्तों प्रश्न आया था क्रेन में किस प्रकार की मोटर का उपयोग होता है? तो दोस्तों जितनी भी खिंचाव वाली चीज़ें रहती हैं उसमें सीरीज यानी डीसी सीरीज मोटर का उपयोग किया जाता है और ट्रेन की ट्रेन में भी डीसी सीरीज मोटर का प्रयोग किया जाता है। अगला दोस्तों प्रश्न आया था कि हेनरी किसकी इकाई है? तो दोस्तों किसकी है? तो उसका राइट आंसर था इंडक्टेंस की इकाई है। अगला प्रश्न दोस्तों आया था कि अर्धचालक में ऊर्जा गैप का मान क्या है? तो दोस्तों वहाँ मान दिया था, तो उसमें से जो राइट आंसर दोस्तों होगा वो zero point seven two electron volt to one point one two electron volt होता है। अगला प्रश्न दोस्तों आया था एग्जाम में। अगला था थ्री फेस मोटर की रोटर गति सिंक्रोनस गति से होनी चाहिए, मतलब कितनी होनी चाहिए वो बताना था। तो इसका दोस्तों राइट आंसर था हमारा कम होना चाहिए। अगला जो प्रश्न आया, साइन वेव का आरएमएस मान क्या है? तो इसका जो आरएमएस मान दोस्तों है वो हमारा zero point seven zero seven, ये किसका है? साइन वेव का आरएस मान है। अगला प्रश्न दोस्तों आया था कि प्रतिरोध का व्युत्क्रम क्या होता है? तो दोस्तों जो प्रतिरोध का व्युत्क्रम क्या होता है? चालकता होता है, इसका राइट आंसर होगा।
अगला जो प्रश्न आया था एग्जाम में, स्टार्टिंग के समय डीसी मोटर में बैक ईएमएफ क्या होता है? तो दोस्तों जो बैक ईएमएफ होता है वो क्या होता है? जीरो यानी शून्य होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आया था एग्जाम में कि यूजेटी का प्रतीक पूछा गया, तो वहाँ पर आपको प्रतीक दिया हुआ, उसका आपको प्रतीक बताना था चार ऑप्शन में। तो, तो दोस्तों यूजेटी जो यूजेटी होता है उसका जो फुल फॉर्म होता है यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर होता है। कभी-कभी इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। तो इस प्रकार इसके डायग्राम है, ये सामने आपको दिए गए, इसका राइट आंसर इस प्रकार होगा। तो दोस्तों ये हमारा था 17/4/2021 का यूपी मेट्रो में जो एनालिसिस क्वेश्चन हमने किए हैं, जो काफ़ी छात्रों ने हमको व्हाट्सएप पर सेंड किए। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।